हस्तमैथुन सही है या गलत है? हस्तमैथुन के फायदे हैं या नुकसान हैं? ऐसे सवाल युवाओं के मन में बहुत से घूम रहे होते हैं, लेकिन इन सवालों के जवाब वैज्ञानिक तो मिलते नहीं हैं, अवैज्ञानिक जवाब मिलते हैं और इनसे वो डर जाते हैं और यही अवैज्ञानिक जवाब युवाओं को depression में भी ले जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको हस्तमैथुन से संबंधित वैज्ञानिक और मनोवैज्ञानिक जानकारी मिलेगी और इस जानकारी के आधार पर आप निराश हैं, हताश हैं, खुद के ऊपर आपको पछतावा हो रहा है, आपका मन पढ़ाई में नहीं लगता है या काम पर फोकस नहीं कर पा रहे हैं या अपनी कुछ ऐसी बातें हैं जो दूसरों के साथ शेयर भी नहीं कर पा रहे हैं, तो आप इस वीडियो की मदद से अपने आप को चिंता से मुक्त कर पाएंगे। क्योंकि depression युवाओं में इतना ज्यादा बढ़ रहा है, इसके पीछे कारण ये भी है कि आपको दूसरों ने, खास करके धार्मिक गुरुओं ने, धार्मिक बंदों ने या कुछ पोगापंथी नीम हकीम लोगों ने डरा दिया है कि आपने गलती की है, इस कारण से आप बीमार हैं, इस कारण से आपका नुकसान हो रहा है, इस कारण से भगवान आपसे नाराज हैं। तो फिर वो उसका इलाज बताते हैं कि ये तेल लो, ये चूर्ण लो, ये गोली लो, ये फलां लो। वो अपना व्यापार कर रहे हैं, वो बेच रहे हैं, तो ये धंधा है। तो मैं सही सही आपको जानकारी देने जा रहा हूं और सही जानकारी के लिए आप ओ माय गॉड फिल्म भी जरूर देखें, उसमें काफी कुछ वैज्ञानिक जानकारी बताई गई है। उस फिल्म में एक लड़के की कहानी है, उससे भी ये भूल होती है और इसी भूल के कारण वो depression में चला जाता है और सुसाइड अटेम्प्ट भी करता है। देखिए, युवा सुसाइड अटेम्प्ट करते हैं या depression में रहते हैं, इसके पीछे कारण यही है कि उनके पास बहुत सारी भ्रामक जानकारियां हैं और वही भ्रामक जानकारी उन्हें अपराध बोध, गिल्ट और पाप भाव में ले जा रही हैं। तो पाप भाव, गिल्ट भाव से मुक्ति के लिए आपको एक बार ओ माय गॉड 2 फिल्म जरूर देखनी चाहिए, उसमें काफी कुछ चीजें अच्छी भी हैं। तो अब बात कर लेते हैं कि इस हस्तमैथुन सही है या गलत है, इसके फायदे हैं या नुकसान हैं। देखिए, हस्तमैथुन करना एक नॉर्मल प्रक्रिया है, इसका कोई नुकसान नहीं है और ये सही है और इसके फायदे ज्यादा हैं। जैसे अगर आप नहीं करोगे, हस्तमैथुन आप नहीं करते हो, तो आपकी कोई शारीरिक ताकत, मानसिक ताकत बढ़ने वाली नहीं है। अलबत्ता आपकी मानसिक ताकत, शारीरिक ताकत कम ही होने वाली है। कुदरत का नियम है, कि आप जिस अंग का प्रयोग ज्यादा करोगे वो ज्यादा स्वस्थ रहेगा और मजबूत रहेगा। जैसे अगर आप चुप रहने लग जाओ तो आप कोई ताकतवर नहीं हो जाओगे, या चुप रहने से आपकी जुबान अच्छी नहीं हो जाएगी, वो जैसी है वैसी रहेगी। अगर आप ज्यादा बोलते हो तो इससे आपके अंदर कमजोरी नहीं आएगी और ना ही आपकी जुबान घिसेगी। तो इसी प्रकार जबान पर ज्यादा बोलने या कम बोलने से कोई असर नहीं होने वाला। उसी प्रकार हस्तमैथुन से आपके लिंग पर भी कोई असर नहीं होने वाला है, वो जैसा है वैसा ही रहेगा। अलबत्ता जिन शारीरिक अंगों की मसाज करते हैं वो ज्यादा मजबूत हो जाते हैं और स्वस्थ रहते हैं। इसी प्रकार हस्तमैथुन की क्रिया एक मसाज जैसी ही क्रिया है जिसमें पेनिस की मसाज हो जाती है और पेनिस स्वस्थ रहता है। और इसके साथ साथ दूसरा ये फायदा है कि जो वीर्य निकलता है वो अपने आप निकलने लग जाएगा। अगर आपने हस्तमैथुन के द्वारा नहीं निकाला तो वो अपने आप निकलेगा, क्योंकि कुदरती नियम है कि जैसे आप खाना खाते हैं, अच्छी डाइट लेते हैं, तो वीर्य भी उससे बनता रहेगा और जब वो पूरा भर जाएगा तो ओवरफ्लो हो जाएगा, फिर आपका ओवरफ्लो होते ही नाइटफॉल हो जाएगा। तो जो एक सही अंतराल पर हस्तमैथुन करते हैं उनमें नाइटफॉल की समस्या नहीं आती है और <coughs> उनका स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है, उनके अंदर नींद की गड़बड़ी भी नहीं आती है और उनका जो फोकस है, अटेंशन है, वो भी अच्छा रहता है। तो मैं ये नहीं कह रहा कि आप रोज करें, रेगुलर करें, मैं आपको करने के लिए नहीं कह रहा, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि आप इस विषय में वैज्ञानिक जानकारी हासिल कर लें, आपकी जानकारी वैज्ञानिक हो जाए। क्योंकि अगर आपके पास अवैज्ञानिक जानकारी है, आप अपने दोस्तों से पूछते हो, दोस्त तो यही कहेंगे कि भाई ये तो बहुत बड़ी गलती है, अब तो भाई तुझे कोई नहीं बचा सकता। तो ऐसे में पीड़ित depression में चला जाता है और depression एक ऐसी स्टेट ऑफ माइंड है जिसमें एक बार इंसान पहुंच जाए तो निकलने में काफी समय लग जाता है और उसकी मानसिक ऊर्जा बहुत नष्ट हो जाती है और परिवार भी बिखर जाता है और कई बार कैरियर भी depression के कारण चौपट हो जाता है। और depression का कारण आप किसी से शेयर नहीं कर पाओगे, तो शेयर नहीं कर पाओगे तो फिर इलाज के तीर तुक्के चलेंगे, फिर आपको छुरे से काटने के लिए ये वैद्य हकीम और ये जो बाबा लोग हैं ये तो बैठे ही हैं, वो आपका फायदा उठाएंगे, वो आपको लूटेंगे, आपको पाप भाव से मुक्ति दिलाने के चक्कर में वो आपको लूट लेंगे और साथ के साथ आपको और ज्यादा depression में भी डाल देंगे। तो सही यही है कि आप किसी अच्छे डॉक्टर से, अच्छे काउंसलर से, अच्छे साइकोलॉजिस्ट से बात करो। अगर आपने कुछ किया है और आपको लग रहा है कि इसकी वजह से मैं परेशान हूं, मुझसे गलती हुई है, तो हो सकता है कि आपने गलती की ना हो, हो सकता है कि आप जिसे गलती मान रहे हो वो एक नॉर्मल प्रक्रिया हो। जैसे आप ये नहीं कहते कि मैं खाना खाता हूं, खाना खाना मेरी गलती है, ये गलती नहीं है। इसी प्रकार पानी पीना गलती नहीं है, इसी प्रकार हस्तमैथुन कोई गलती नहीं है, ये एक सहज स्वाभाविक और स्वस्थ प्रक्रिया है। लेकिन इसमें दो तीन बातें ध्यान रखने लायक है कि आप कितने अंतराल पर करते हो, करने के साथ साथ और क्या इमेजिन कर रहे हो, वो चीजें आगे और ज्यादा भयंकर बीमारी में आपको ले जाती हैं। लेकिन ये स्वस्थ प्रक्रिया अगर आप स्वस्थ मनोदशा से करते हो तो ठीक है। तो स्वस्थ मनोदशा कौन सी है वो अगले वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आप अपनी गलती के कारण depression में हैं तो आप भगवत गीता कोर्स जरूर ज्वाइन करें, उससे आप रिग्रेट से, पाप भाव से और अपराध बोध से मुक्त हो जाएंगे। मानो तो मौज है, वरना समस्या तो रोज रोज है।
महकेंगे फिर से खुशियों के रंग भगवत गीता थेरेपी कोर्स के संग। इतिहास का पहला ऐप जो गीता के माध्यम से ocd depression का इलाज आसान बनाएगा। ocd depression का इलाज हुआ और भी आसान, और वो भी बिना दवाई घर बैठे। किसी को बीमारी की चिंता है तो किसी को चिंता की बीमारी है। भगवत गीता ने लाखों करोड़ों का जीवन बदला है और आपका भी बदलेगा। गीता थेरेपी कोर्स में आपको मिलेगा सभी 11 प्रकार की ocd का संपूर्ण इलाज, जैसे गंदगी का वहम, बार-बार हाथ धोना, बार-बार सफाई करना, बार-बार लॉक दरवाजा चेक करना व अन्य सामान की चेकिंग बार-बार करना, एक ही विचार बार-बार आना, नुकसान व मरने मारने का विचार आना, HIV, rabies, cancer, heart attack का विचार आना, IBS और नींद न आने की समस्या का हल गीता कोर्स में मिलेगा। आत्महत्या वाले विचारों से मुक्ति भी गीता थेरेपी कोर्स से मिलेगी। राजेंद्र जोधपुरिया ऐप पर आपको ocd से संबंधित राजेंद्र जोधपुरिया की किताब भगवत गीता के मनोवैज्ञानिक रहस्य और अन्य टिप्स पढ़ने को भी मिलेंगे। गीता है महान थेरेपी। गीता में CBT, hypnotherapy, mindfulness, ERP व अन्य बहुत सी साइकोथेरेपीज का समावेश मिलेगा। राजेंद्र जोधपुरिया ऐप एक, फायदे अनेक। आज ही प्ले स्टोर से डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो देर क्यों, अभी जाइए डिस्क्रिप्शन में और लिंक पर क्लिक करके प्ले स्टोर से अभी डाउनलोड कीजिए राजेंद्र जोधपुरिया ऐप और पाइए अपनी सभी समस्याओं का हल।
मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है।